आप लोग देखते होंगे कि हमेशा महिलाओं के राजनीति में आरक्षण को लेकर चर्चा होती रहती है और ये बहुत पहले से मांग उठती आ रही है। और देखिए, मुझे भी लगता है कि महिलाओं को राजनीति में आरक्षण मिलना चाहिए, reservation मिलना चाहिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं हमारे देश की आबादी में आधी आबादी महिलाओं की है। और महिलाओं की क्या समस्याएँ हैं, किस तरह से समाधान हो सकता है, उन्हें मुझे लगता है कि पुरुषों की तुलना में महिलाएँ बहुत ही बेहतर तरीके से समझ सकती हैं। और कई रिपोर्टें आती हैं और जिनमें आप देखिए बड़ा अनुसंधान करके बताया जाता है कि जिस देश में महिलाएँ राजनीति में भागीदारी कर रही हैं, देश को चला रही हैं, वो देश तेजी से आगे बढ़ रहा है हर क्षेत्र में, क्योंकि आप देखिए महिलाएँ हर तरह से सक्षम होती हैं। और अब आप देखिए कि वो जमाना खत्म हो गया जब महिलाओं को कमजोर आंका जाता था। आज आप देखिए जहां भी उन्हें मौका मिल रहा है वो बहुत बेहतर तरीके से अपना कर्तव्य निभा पा रही हैं। और फिर अगर आप देखें अभी वर्तमान में आप देखिए 543 सदस्य हैं, कितना लोकसभा में 543 सदस्य हैं। और लोकसभा सदस्यों का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आपका मतदाता सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। अगर आपको लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। तो 543 सदस्यों में से केवल महिलाओं की संख्या अगर आप देखें तो 78 है, 78 है। आप देख रहे हैं कि आधी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व केवल 78 महिलाएं कर रही हैं और बाकी पुरुष भरे पड़े हुए हैं। और ये जो महिलाएं हैं भी तो इनका आप देखते हैं कि अधिकतर महिलाओं को उनके पति के नाम से जाना जाता है। और आप देखते होंगे कि कभी पति या पिता चुनाव लड़ता है तो बेटी या आप देखते होंगे कि पत्नी का नाम आगे नहीं जुड़ता है, लेकिन पत्नी अगर चुनाव लड़ रही है, बेटी चुनाव लड़ रही है, जीत रही है, तो उसके आप देखते हैं पति या पिता का नाम साथ में जोड़ दिया जाता है। तो ये भी हमें देखने को मिलता है। तो आप अपने राज्य में विधानसभा सीटें हैं जो उनमें कितनी महिलाएं हैं ये आप लोग संख्या याद रखा करिएगा, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लेता है। और अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, तो आप देखिए प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में, यहाँ तक आप देखिए कि अगर निबंध महिलाओं की स्थिति पर आप लोग लिख रहे हैं तो इन पॉइंटों को आप लोग शामिल कर सकते हैं अपना, ठीक है। और अभी तक अगर महिलाओं की देखें तो सबसे ज़्यादा संख्या है अभी महिलाओं की किसमें, लोकसभा में। और इससे पहले आप देखेंगे कि अगर हम लोग 70 सालों की बात करें तो 2014 में जो आप देखते हैं कि कितना 16 भी लोकसभा के चुनाव हुए थे ना, तो उसमें केवल आप लोगों को देखने को मिलेगा बड़ी थी संख्या इनकी महिलाओं की, क्या हुई थी, बड़ी थी कि बासठ संख्या थी। और इस बार आप देखेंगे जो सत्रहवीं लोकसभा हुई थी ना, इसमें अठहत्तर पहुंच चुकी है। तो अच्छी बात है, बढ़ रही है संख्या, लेकिन जिस तरीके से बढ़नी चाहिए उस तेजी से नहीं बढ़ पा रही है। जो पहली लोकसभा चुनाव हुए थे ना उन्नीस सौ बावन में, इसमें केवल बाईस महिलाएं चुनाव जीती थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर उन्नीस सौ सत्तावन में दूसरी लोकसभा में सत्ताईस महिलाएं चुनाव जीती थी। फिर आप देखिए उन्नीस सौ बासठ में तीसरी लोकसभा में चौंतीस महिलाएं चुनाव जीत कर आई थी। तो ये आप देखेंगे संख्या बढ़ती रही है। वहीं सबसे कम आप देखेंगे छठी लोकसभा में उन्नीस महिलाएं चुनाव जीत कर आई थी। तो ये भी आप देखते हैं। देखिए एक और बात आप लोग देखते हैं, जब आरक्षण कहीं देना होता है तो आप देखते हैं कोई प्रस्ताव लोकसभा राज्यसभा में आता है, उस पर बहस होती है और आप देखते हैं कि राज्यसभा लोकसभा से वो प्रस्ताव पास हो जाता है। फिर आप देखते हैं राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति उस पर सहमति देता है और वो कानून बन जाता है। अभी ईडब्ल्यूएस जो आप देखिए सामान्य वर्ग के पिछड़े हैं, आर्थिक रूप से पिछड़े व्यक्ति हैं, उन्हें दस परसेंट आरक्षण की बात हुई थी। फिर आपने देखा है राज्यसभा लोकसभा में प्रस्ताव आया, वहां से पास हुआ, राष्ट्रपति की सहमति मिली और उन्हें आरक्षण दिया जाने लगा है। तो राज्यसभा ने नौ मार्च दो हज़ार दस को महिला आरक्षण विधेयक पारित किया था और ये दो हज़ार दस की बात है। हालांकि लोकसभा ने कभी भी विधेयक में पर मतदान नहीं कराया और इस विधेयक को समाप्त कर दिया गया क्योंकि यह अभी तक लोकसभा में लंबित नहीं था। और वर्तमान सरकार की अगर हम लोग देखें, या आप देखिए राजीव गांधी के समय चले जाइए, इंदिरा गांधी के समय चले जाइए, अगर हमारे देश की पार्टियां चाहती ना तो वो अपनी दम पर भी लोकसभा और राज्यसभा से पास करवा सकती थी, कानून ला सकती थी, लेकिन वो नहीं लाती हैं। अभी आप देखिए वर्तमान बीजेपी है सत्ता में, इसके पास दोनों जगह आप देखेंगे लगभग बहुमत है। लोकसभा में तो तगड़ा बहुमत है, लेकिन राज्यसभा में वो व्यवस्था कर लेगी आराम से, लेकिन फिर भी नहीं ला रही हैं। तो आप देखेंगे कि भारतीय राजनीति महिलाओं के लिए आरक्षण की पृष्ठभूमि की बात करें तो राजनीति में महिलाओं के लिए आरक्षण का मुद्दा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के समय सामने आया था। उन्नीस सौ इकतीस में ब्रिटिश प्रधानमंत्री को लिखे पत्र में तीन महिलाओं, महिला निकायों, नेताओं बेगम साहेब नवाज और सरोजिनी नायडू द्वारा आप देखेंगे कि संविधान में महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त रूप से जारी आधिकारिक ज्ञापन प्रस्तुत किया था उन्नीस सौ इकतीस में। महिलाओं के लिए राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना में वर्ष उन्नीस सौ अठासी में सिफारिश की गई थी कि महिलाओं को पंचायत स्तर से लेकर संसद के स्तर तक आरक्षण प्रदान किया जाना चाहिए। और इन सिफारिशों ने संविधान के तिहत्तरवें चौहत्तरवें संविधान संशोधन के ऐतिहासिक अधिनियम का मार्ग प्रशस्त किया, जो सभी राज्य सरकारों को क्रमशः पंचायती राज संस्थाओं और इसके हर स्तर पर अध्यक्ष पदों और शहरी स्थानीय निकायों में महिलाओं हेतु एक तिहाई सीटें आरक्षित करने का आदेश देती हैं। और इन सीटों में एक तिहाई सीटें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की महिलाओं के लिए भी आरक्षित हैं। ये और आप देखेंगे अलग अलग राज्यों में अलग अलग व्यवस्था भी की, की, कर गई है की गई है।
महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, केरल जैसे कई राज्यों ने स्थानीय निकायों में महिलाओं के लिए 50 परसेंट आरक्षण सुनिश्चित करने हेतु कानूनी प्रावधान भी किया है। इन राज्य सरकारों की तारीफ होनी चाहिए और आप देखेंगे अच्छा कदम है, क्योंकि आधी अधिक महिलाओं, आधी महिलाओं की संख्या है तो आधा उन्हें आरक्षण होना चाहिए जनसंख्या के हिसाब से। तो इसमें महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड और केरल सामने है आपका। और महिला प्रतिनिधि निधित विधेयक की बात करें तो विधेयक के बारे में महिला आरक्षण विधेयक में महिलाओं के लिए लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में 33 परसेंट आरक्षित करने का प्रस्ताव है। अरे भाई 50 परसेंट मत दीजिए, 33 परसेंट तो दे सकते हैं ना, तो उसी की बात हो रही है, वो 33 परसेंट भी नहीं दिया जा रहा है। आरक्षित सीट, सीटों को राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों के विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों में क्रमिक रूप से आवंटित किया जा सकता है। और इस संशोधन अधिनियम के लागू होने के 15 वर्ष बाद महिलाओं के लिए सीटों का आरक्षण समाप्त हो जाएगा। पहले दिया तो जाए, समाप्त बाद में करेंगे। आवश्यकता तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत राजनीतिक अधिकारिता संसद में महिलाओं का प्रतिशत और मंत्री पद आयाम में 146 में से 48वें स्थान पर है। कहने का मतलब यह है सीधा सा कि आपकी क्लास में मान लीजिए कि 146 बच्चे हैं तो आपका नंबर 48 बाय है। आप समझ सकते हैं किस स्थिति पर आप लोग हैं। और इस रैंक के बावजूद भारत का स्कोर जीरो दशमलव दो सौ सड़सठ है, जो कि काफी कम है। और इस श्रेणी में सबसे रैंकिंग वाले कुछ देशों का स्कोर कहीं बेहतर है। उदाहरण के लिए आइसलैंड का आप देखेंगे जीरो दशमलव आठ सात चार के स्कोर के साथ पहले स्थान पर है। कौन? आइसलैंड। बांग्लादेश आप देखेंगे जीरो दशमलव पांच चार छह के स्कोर के साथ नौवें स्थान पर है, जो हमारा पड़ोसी बांग्लादेश है ना, उसी की बात कर रहे हैं। और इस इंडेक्स में आइसलैंड टॉप पर बना हुआ है, भारत 48वें नंबर पर है। ये इंडेक्स भी याद रखा करिएगा, रिपोर्ट है, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। महिलाओं का आत्म प्रतिनिधित्व और आत्मनिर्णय का अधिकार। विभिन्न सर्वेक्षण के अनुसार महिला पंचायती राज प्रतिनिधियों ने गाँव में समाज के विकास और समग्र भलाई के लिए सराहनीय काम किया है और उनमें से कई निस्संदेह बड़े पैमाने पर काम करना चाहेंगी। हालाँकि वे भारत की राजनीतिक संरचना में विभिन्न चुनौतियों का सामना करती हैं। और देखिए, जो बिल आता है ना, जो कानून बनाने की बात होती है ना, उसके खिलाफ भी कुछ तर्क दिए जाते हैं, ये भी आप देख लीजिए। महिलाएँ कोई सजातीय समुदाय नहीं है जैसे कि कोई जाति समूह है, इसलिए महिलाओं के लिए जाति आधारित आरक्षण हेतु जो तर्क दिए गए हैं वे उचित नहीं है। तो ये भी आप लोग पॉइंट याद रखा करिएगा, हो सकता है आपसे पूछ ले कहीं या क्वेश्चंस पूछे पूछा जाए तो उसके पक्ष में भी आप लोग लिखेंगे, विपक्ष में भी तर्क आपको लिखने होंगे। और महिलाओं के लिए सीटों के आरक्षण का कुछ लोगों द्वारा विरोध किया जाता है। वे दावा करते हैं कि ऐसा करने से संविधान की समानता की गारंटी का उल्लंघन होगा। यदि महिलाओं को आरक्षण दिया जाए तो उनका तर्क है कि महिलाएँ योग्यता के आधार पर प्रतिस्पर्धा नहीं करेंगी और जिससे महिलाओं की सामाजिक स्थिति में गिरावट आ सकती है।
भारतीय राजनीति में महिलाओं के प्रतिनिधि की प्रतिनिधित्व की बात करें तो स्वतंत्रता से पहले पितृसत्तात्मक सामाजिक मानदंडों और मानसिकता ने ऐतिहासिक रूप से भारत में महिलाओं को हाशिए पर रखने, उनका शोषण करने की अनुमति दी है। और आप देखिए, आज तो हमारे पास संविधान है, स्वतंत्र सरकार है, स्वतंत्र न्यायपालिका है, आज भी महिलाओं के साथ भेदभाव होता है। तो उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले आप लोग सोच सकते हैं क्या स्थिति रही होगी। सामाजिक सुधारों की शुरुआत और स्वतंत्रता संग्राम में भागीदारी, महिलाओं ने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में प्रभावशाली योगदान दिया, जो बंगाल में स्वदेशी आंदोलन और के साथ शुरू हुआ, जिसमें महिलाओं ने न राजनीतिक प्रदर्शनों का आयोजन किया, संसाधन जुटाना और आंदोलनों में नेतृत्व की स्थिति संभाली। और आप देखेंगे उन अठारह सौ सत्तावन में रानी लक्ष्मीबाई लड़ रही थी, दुर्गावती लड़ रही थी, तो महिलाओं को बस मौका नहीं दिया गया, वरना महिलाएँ हमेशा आगे हैं। आज़ादी की बात देखें तो भारत के संविधान ने निर्धारित किया है कि सभी राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र पुरुषों और महिलाओं के लिए समान व्यवहार करेंगे। वर्तमान में भारतीय संसद की लगभग चौदह दशमलव चार प्रतिशत संसद महिलाएँ हैं, जो अब तक की सबसे अधिक संख्या है। हालाँकि अंतर संसदीय संघ के अनुसार भारत के निम्न सदन में नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश जैसे पड़ोसियों की तुलना में महिलाओं का प्रतिशत कम देखने को मिलेगा। भारतीय निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है, और जो आपकी विधानसभा, विधान परिषद, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव होता है ना, ये भारतीय निर्वाचन आयोग ही करवाता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करवाता है। एक संवैधानिक संस्था है। संविधान की अगर अनुच्छेद 324 को आप लोग पढ़ेंगे तो स्थापना की बात की गई है चुनाव आयोग की, और 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। तो भारतीय निर्वाचन आयोग के नए आंकड़ों के अनुसार अक्टूबर 2021 में महिला प्रतिनिधि संसद के कुल सदस्यों का 10.5% है। भारत में सभी राज्य विधानसभाओं में महिला सदस्यों के लिए परिदृश्य और भी बदतर है, जिसका राष्ट्रीय औसत 9% है। आजादी के पिछले 75 वर्षों में लोकसभा में महिलाओं का प्रतिनिधि निधित्व 10% भी नहीं बढ़ा है। तो बहुत ही बुरी स्थिति कह सकते हैं आप लोग। भारत में महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी के मूल्यांकन हेतु मानदंड अगर आप लोग देखें तो मतदाताओं के रूप में महिलाएँ 2019 के लोकसभा चुनाव में पुरुषों की तुलना में लगभग उतनी ही महिलाओं ने मतदान किया था। यह राजनीति में लैंगिक समानता की दिशा में भारत की यात्रा में एक महत्वपूर्ण अवसर है और जिसे quiet revolution of self empowerment कहा गया है। और इस बढ़ती भागीदारी के विशेषकर बस 1990 के दशक के दौरान से कई कारण रहे हैं। उम्मीदवार के रूप में महिलाएँ, तो सामान्यतः संसदीय चुनाव में महिला उम्मीदवारों का अनुपात समय के साथ बढ़ा है, लेकिन पुरुष उम्मीदवारों की तुलना में यह कम है। 2019 के लोकसभा चुनाव में भाग लेने वाले आठ हजार उनचास उम्मीदवारों में से 9% से कम महिलाएँ थीं। सोच लीजिए आप लोग, बाकी इक्यानवे परसेंट आप देखिए नब्बे इक्यानवे परसेंट पुरुष थे, 9% महिलाएँ थीं।
भारत में महिलाओं के राजनीतिक प्रतिनिधित्व को बेहतर करने के लिए उपाय क्या हो सकते हैं, ये उपाय भी आप लोग बता सकते हैं। भारतीय भारतीय राजनीति में महिलाओं का प्रतिनिधित्व अनेक वर्षों से चर्चा का विषय रहा है और इसमें कुछ प्रगति भी हुई है, किंतु अभी भी एक लंबा रास्ता तय करना शेष है। और भारतीय राजनीति में महिलाओं के बेहतर प्रतिनिधित्व हेतु कुछ तरीके इस तरह हैं। सीटों का आरक्षण, स्थानीय निकायों और विधानसभाओं में महिलाओं के लिए सीटों का आरक्षण राजनीति में महिलाओं के प्रतिनिधित्व में वृद्धि करने का एक सफल तरीका रहा है। और महिलाओं को निर्णय लेने की प्रक्रिया में भाग लेने के लिए कि अधिक अवसर प्रदान करने हेतु ऐसी और अधिक आरक्षण नीतियां लागू की जा सकती हैं। और जिन जो सीटें आरक्षित हो जाएंगी ना महिलाओं के लिए, वहां केवल महिलाएं ही चुनाव लड़ पाएंगी, ये भी याद रखिएगा। जागरूक और शिक्षित करना, ये आप मैं सबसे ज्यादा इसी को महत्व देता हूं। आप देखिए किसी भी क्षेत्र में सफलता पानी है तो आप देखिए कि जागरूकता जरूरी रहती है, कानून लाने से कुछ नहीं उखड़ता है। महिलाओं में उनके अधिकारों और राजनीति में भागीदारी के महत्व के विषय में जागरूकता पैदा करना आवश्यक है। और शैक्षणिक कार्यक्रम तथा जागरूकता अभियान महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। लिंग आधारित हिंसा उत्पीड़न को रोकने हेतु आवश्यक कदम, तो आप देखेंगे कि लिंग आधारित हिंसा एवं उत्पीड़न राजनीति में महिलाओं की भागीदारी की दिशा में प्रमुख बाधाएं हैं। नीति तथा विधिक उपायों के माध्यम से इन मुद्दों को हल करने से राजनीति में महिलाओं के लिए सुरक्षित और अधिक सहायक वातावरण तैयार हो सकता है। चुनावी प्रक्रिया में सुधार, अधिक महिलाओं का चयन सुनिश्चित करने हेतु अनुपातिक प्रतिनिधित्व और अधिमान्य मतदान प्रणाली को लागू करने जैसे सुधार राजनीति में महिलाओं के प्रतिनिधित्व को बढ़ावा दे सकते हैं। और इससे क्या रहेगा, जिनकी जितनी भागीदारी होगी महिलाओं की उतना ही उन्हें भागीदारी मिलेगी, संख्या जितनी होगी। भारतीय राजनीति में महिलाओं की संख्या बढ़ाने की के उपाय सीमित हैं। दीर्घकालिक प्रभाव के लिए कई चुनौतियों से निपटने हेतु एक बहुआयामी रणनीति की आवश्यकता भी है। अगर आप देखिए कि हमारे नेता चाहें ना तो कब का आप देखिए बिल कह लीजिए, कानून कह लीजिए, पास हो गया होता, लेकिन असल में वो ही पिछड़े रहते हैं, तो इसलिए आप देखेंगे इस क्षेत्र में बात भी कम हो पाती है। चलिए, तो मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास हो गई है। अगर इससे क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आसानी से आप लोग जवाब दे पाएंगे और क्वेश्चंस लिख भी पाएंगे आंसर उसका, ठीक है।